अस्सलाम वालेकुम grade two. I am your online teacher of Urdu. I hope कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अपनी किताब का सफ़ा नंबर दो खोलें। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है नात। तो सबसे पहले हमें नात का मतलब पता होना चाहिए कि नात किसे कहते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ, ऐसी नज़्म जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए उसे नात कहते हैं। और जिस नज़्म में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियाँ, सिफ़ात बयान की जाएँ, उसे नात कहते हैं। तो बच्चों, इस नात के आठ बंद हैं। तो पहले हम इस नात की पढ़ाई करते हैं, इसलिए आप गौर से अपनी बुक पर देखें और समझें। मैं स्टार्ट करती हूँ। पहली लाइन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें पढ़ें, इन जैसे ही काम करें। हमारे लिए हैं वो मिसाल, इंसानों का है वो कमाल। साफ़ और सुथरे हमेशा रहते, हरदम महकते, हरदम मुस्कुराते। सीधे हाथ से खाना खाते और खाना भी सादा खाते। सादा से कपड़े वो पहनते, जब भी फटते खुद सी लेते। प्यार और मोहब्बत से पेश आते, गौर से सुनते, प्यार से कहते। नेकी की बातें ही करते, कभी किसी का दिल ना दुखाते। आओ हम ये अहद करें, सुन्नत पर अब अमल करें। तो प्यारे बच्चे, ये हो गई पढ़ाई। अब मैं आपको इसकी वजाहत करके बताती हूँ कि इसका मतलब क्या है। सबसे पहली लाइन, पहला बंद, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें पढ़ें, इन जैसे ही काम करें। इसका मतलब है कि हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना चाहिए, उन जैसे ही नेक अमाल करने चाहिए। दूसरा बंद, हमारे लिए हैं वो मिसाल, मतलब कि हमारे लिए वो एक नमूना है, एक मिसाल है। उन्होंने हमारे लिए मिसाल कायम की कि हमें नेक काम करके कैसे दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल हो सकती है। इंसानों का है वो कमाल, कि वो हमारे, हम सब के लिए एक कमाल है, एक मिसाल और नमूना है। बंद नंबर तीन, साफ़ और सुथरे हमेशा रहते, हरदम महकते, हरदम मुस्कुराते। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा साफ़ सुथरे रहते थे, हर दम महकते थे और उनके फेस पे मुस्कुराहट रहती थी। सीधे हाथ से खाना खाते और खाना भी सादा खाते। वो हमेशा सीधे हाथ से खाना खाते और खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते थे और खाना भी बिल्कुल सादा खाते थे। सादा से कपड़े वो पहनते, जब भी फटते खुद सी लेते। इस बंद से पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम अपने हाथों से खुद करते थे। अगर उनके कपड़े फट जाते तो वो अपने कपड़ों को खुद सी लेते थे।
प्यार और मोहब्बत से पेश आते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर किसी से प्यार और मोहब्बत से बात करते थे और उनसे शफ़क़त से पेश आते थे। गौर से सुनते, प्यार से कहते। वह हर किसी की बात गौर से सुनते थे और प्यार से उन उसका जवाब देते थे। नेकी की बातें ही करते, कभी किसी का दिल ना दुखाते। वो हमेशा नेक रास्ते पर चलने की बातें बताते थे और कभी किसी का दिल नहीं दुखाते थे। आओ हम ये अहद करें, सुन्नत पर अब अमल करें। इसके आखिरी बंद से ये है कि हमें अपने आप से वादा करना चाहिए कि हम अल्लाह अल्लाह ताला के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करें। सुन्नत पर अमल करने से मुराद के ऐसे काम जिनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में किए, हमें उन पर अमल पैरा होकर दुनिया और आख़िरत दोनों में कामयाबी मिल सकती है। हमारी पढ़ाई यहाँ पे कंप्लीट होती है। अब मैं आपको मुश्किल अल्फाज के जो मायने हैं वो बताऊंगी और अंडरलाइन करवाऊंगी, इसलिए आप अपनी पेंसिल्स अपने हाथ में लें और जो लफ्ज़ मैं आपको अंडरलाइन के लिए कहूँगी उसको आपने अंडरलाइन करना है। तो पहले बंद में आए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें पढ़ें। इस लाइन में जो वर्ड है वो बातें, उसको आपने अंडरलाइन करना है। दूसरे बंद में मिसाल, फिर है इंसानों, उसी लाइन के एंड वाला वर्ड है कमाल। तीसरे बंद में है साफ सुथरे हमेशा। फिर नीचे है महकते मुस्कुराते, हंसते या मुस्कुराते। फिर है सीधे हाथ से खाना खाते। इस लाइन में वर्ड आपने जो अंडरलाइन करना है वो है सीधे। और खाना भी सादा खाते, इसमें है सादा। नेक्स्ट लाइन में है कपड़े, अगली लाइन में है फटते। फिर है प्यार और मोहब्बत, इसी लाइन में अगला जो वर्ड है वो है पेश। नेक्स्ट वर्ड गौर। फिर है नेकी। नेक्स्ट लाइन है दिल दुखाते। लास्ट बंद है उसमें जो वर्ड है अहद, उसको अंडरलाइन करें। और आखिरी लाइन में वर्ड है सुन्नत, उसको आपने अंडरलाइन करना है। आपको इसकी अच्छे से समझ आ गई होगी और मुश्किल अल्फाज के मायने भी पता चल गए होंगे और ये जो मैंने आपको इमला के वर्ड अंडरलाइन करवाए हैं ये भी आपको अच्छे से आ गए होंगे। तो अब जो आपका घर का काम, जो होम टास्क होगा वो आपका ये होगा कि learn and write Dictation words from page number two. नात के जो मैंने आपको वर्ड्स अंडरलाइन करवाए हैं, इसको आपने अपनी कॉपी में खुशख़त लिखना है। जो असाइनमेंट हम आपको देंगे उसमें आपने इसको खुशख़त लिखना है। हमारा आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।